आज़की जो मेरी वीटियो है वो हमारा CS610 computer network है उसकी assignment नंबर जो 2 IU या उस हवाले से है तो आईए हम लोग अपनी assignment देखते हैं, assignment चुडू करने पहले वह हमारी पुरानी routine के हम उसकी requirements को देखेंगे से हमें question दिये गए हैं जी, question number one है, you are required to find out the number of subnet and usable host per subnet that we can get from the following addresses in the given table हमें addresses दिये गए हैं जी, इसमें 172.19.0.0.0.27 दिया गया है और second जो address दिया गया है 192.16.1.2.0.0.25 है और उसके बाद हमें 172.0.0.0.0 है और उसके बाद last में 50.2.0.0.0 दिया गया इसका हमने subnet mask भी बताना है जी और usable host पर subnet भी बतानी है next question number two उसमें हमें दो मतलब आगे उसके सब समझेया question पूछे गए है इसमें हमें दिया गया है जी, Ali is working ABC company and as an IT administrator purchase department of ABC company is located in two building arrays from the head office Ali has assigned a task to connect two lands i.e. head office and the purchase department here for this used bridge he used bridge pair of fiber modem and optical fiber keeping in the view of the above scenario we have to answer the following two questions first kiss में क्या है जी, a new employee Ahmed is hired to purchase in the purchase department of ABC company and for him Ali wants to add another computer in the LAN of the purchase department to add the computer in the network should Ali change the wire of LAN क्या अली उस मतलब network LAN की जो है wiring change करेगा यह हमने बताना है and second one is addition in the number of computer in purchase department will effect the efficiently of head office LAN क्या जो computer जायड हो रहे हैं in purchase department उसका जो effect है वो हमारे जो head office की LAN उस पर पढ़ेगा give your answer in yes or now with the appropriate reason और उसकी हमने वज़ा भी बतानी है first question है जी first question के लिए देखें हमें यहां पर मतलब IP addresses समझ लें वो दिये गए है और उसका हमने subnet भी बताना है है और usable host भी बतानी है यह calculate करने के लिए दोस्तों हमें चार steps follow करने पढ़ेंगे सब्सक्राइब क्लास हमने क्लास डिटर्मिन करनी है फिर उसको हमने कनवर्ट करना है subnet mask into binary number और फिर उसको ड्रा करना है greater divide and subdivide फिर हमने count by the power of 2 उसको count करना है इसमें सब्सक्राइब क्लास वो हमारे पार तीन क्लासे है अब देखें हमें जो फस्ट मकलब दिया गया है 172.19.0.0 अब यह किस क्लास से विलॉंग करता है वह हमने सबसे पहले identify करना है तो वह हमारा क्लास B में solve करता है कि 172 तर आ गया शुरू में तो यह 128 से लेकर 191 तक है तो यह हमारा भी क्लास में और इसकी जो value है वह 10 है अब हमने इसको convert करना है subnet mask को into a binary number अब देखें यहां पर हमारा जो एक IP address होता है वह हमारा 32 bits का होता है यहां तो मैंने लिक भी दिया जो 32 bits हैं 32 bits का मतलब यह है कि 32 1 होंगे क्योंकि हमारे computer के अंदर जो भी data store किया जाता है वह binding format के अंदर किया जाता है और वह 0-1 की शकल में होता है और जो हमारा IP address हो 32 bit का है तो यहां पर मैंने 32 मतलब एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ एक box के अंदर आठ वन लगा दिया है तो आठ चार बतिस यह 4 boxes है इसलिए कि हमें यह आगे जरूरत पड़ेगा जब हम तीसरे step पे जाएंगे निज्ट्रीज के पार 1 की तो जड़ात 2 आगा टू रज़ा टू इस की पार 2 आगया ह discharge यहां पर हमारे पास जो हमें दिया गया है वो यह दिया गया है 172.19.0.0 और 27 हमें इसका subnet दिया गया 27 हम यहां पर subnet में 27 लिख दें यह 11 मैंने लिख दिया तो 11 भी यहां से मैंने लिया है जब हम यह वाला तो 27 यहां पर लिखा जाएगा network अब हमने वो जो 32 bit हैं हमने 27 को उसके अंदर convert कर दा है हमरे पर 32 bit हैं 1st box के अंदर 8 bit है वो 8 आ गया 2nd box के अंदर भी 8 है तो वो भी 8 आ गया और फिर 3rd box के अंदर भी 8 है तो वो हमारे पार फिर 8 आ गया तो 8 यह 24 बन गया तो टोटल हमारे पास 27 आ जाएगा और बाकी के सारे जो हम है बिट्स मतलब 27 और पांच वो हम उनको 0 में convert का देगा तो यह हमारा subnet बन जाएगा और यह हमारा host बन जाएगा 0 वाला तो हमने क्या करना है count by the power of 2 अब यहां पर देखें हमारे पास जो है वो क्या कहते हैं किया है तो वह हमारे पास देखें दो चार चे आठ शोला और बतीस अब जो 27 हमारे पास बनता है क्यूंकि हमारा subnet जो है वो 27 बतीस के अंदर फॉल करता है तो यह तूरे की पास 5 बनती है आगे हमने count by power of 2 करना है तो वह formula है 2 और raise to power n minus 2 तूरे के पार n वो जो हमारे पास हमारे पास आ रही है और वह हमारे पास आ रही है और वह हमारे पास आ रही है जी 32 32 में से हम माइनस 2 करेंगे तो वह हमारे पास 30 बच जाएगा तो यह हमारा usable host पर subnet आ जाएगा 30 इसी तरह फिर मैंने जो है बाकी नीचे वालों के भी calculate कर दिया है उसका one to six है second का और फिर third का जो है वह six two है और लास्ट वाले का जो है वह eight one nine zero है वह same इसी प्रोच फीजर के तैर calculate किया जाएगा आप उसे calculate कीजिए यह है दोस्तो हमारा question number one अब next है वह question number two है उसमें हमें मुख्तिक किसम के scenario दिये गए थे उन scenario से हमें पूछा गया था कि हमने यह बताना है कि वह मतलब reasonable है या नहीं है तो जो हमें यहां पर दिया गया फस्त में उसमें हमें यह बताया गया था कि purchase department के अंदर उसने एक और PC लगाया है Mr. Ali ने जो network या IT administrator है उसको अपना जो land wiring है वह replace करने पड़ेगी या बतलब change करने पड़ेगी या नहीं तो इसका जवाब नो लिख है और उसकी रीजन जो लिख है Mr. Ali will not change the wire of network it's only need a RJ45 connector उसे सिर्फ एक connector की जरूरत है to connect the computer into the existing network existing network के अंदर निक एक computer को connect करने के लिए उसे just a connector की जरूरत है instead of changing the whole network wire के वह बजाए इसके के वह पूरी wiring की change कर दे तो उ सेकिंड है उसका भी नो लिख है उसकी भी दो वजुहात है वो फस्ट किया है जी पिकास computer had added in purchase department computer जो है वो एड हो रहा है परचेव department के अंदर and we measure the efficiency of head office LAN और हम head office की जो लैन है उसकी efficiency को मियर का रहे हैं so this will not affect the efficiency of head office LAN वो उसकी efficiency पर इफेक्स नहीं करेगा इसलिए मैंने न लगाया है और दूसरी वज़ा जो if we talk about the efficiency of purchase department then it is chance to network failure के वहां पे अगर आप number of computers बढ़ाते जाएंगे तो फेर रिल कोई chance है कि आपका जो network है वो फेल हो जाएगा और इसकी second reason भी बनती है वो ये बनती है के head office का जो network है वो एक अलग building के अंदर है और और परचेव department का है वो एक अलग building के अंदर है तो इसलिए भी जो है वो उसकी efficiency पर effective नहीं करेगा तो दोस्तों यह थी हमारी जो है assignment fee of 610 की और उमीद है आप लोगों को समझ आ गई हो कि आप लोग मेना चैनल देखते रही है और कुछ समझ नहीं आता है तो मेरे साथ में discuss कीजिए और मेरी website विजिट कीजिए www.vusss.com वहां पे मैंने final time के हवाले से काफी सारा material upload कर दिया है अगर किसी बच्चे का कोई subject वहां पे missing गया तो वो मुझे description में मेरा number दिया गया उसके whatsapp कर दे तो मैं इंशाला कोशिक करके वो भी upload कर दूँगा thank you very much दोस्तों अलाहाफिष